हाय गाइस, इस वीडियो में हम ना थोड़ी सी पर्सन क्लास के ऑब्जेक्ट्स के साथ मेमोरी में गेम्स खेलेंगे। मैं कुछ करूँगा और फिर मैं उम्मीद करूँगा कि आप पॉज करके आंसर फिगर आउट करने की कोशिश करें, फिर जो आंसर असल में आएगा उसको मैं एक्सप्लेन करूँगा कि क्यों आया। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। तो हमारे पास ये दो पर्सन्स थे, ठीक है, और मैंने एक फंक्शन लिखा पब्लिक स्टैटिक वॉइड स्वैप वन। इसके नाम से ही पता लग रहा है इसका पर्पस स्वैप करना है, पर्सन वन पर्सन टू। ठीक है, तो मैंने यहाँ से कॉल किया स्वैप वन, उसे P one comma P two pass कर दिए, और स्वैप करने से पहले और बाद मैं इन सेज हाई को कमेंट करता हूँ। ठीक है, पहले और बाद मैं दोनों को सेज हाई बुलवाऊंगा ताकि हमें दोनों की प्रॉपर्टीज़ पता लग जाएं, कॉल करने से पहले भी कॉल करने के बाद भी। ठीक है, अब यहाँ पर मेरा अटेम्प्ट देखिएगा स्वैप करने का। Person temp equal to person one, person one equal to person two और person two equal to temp. Code पूरा हो चुका है, कोड पूरा हो चुका है। आपको ये सोचना है कि पहले वो ए टेन बी ट्वेंटी लिखेगा तो बाद में आने के बाद स्वैप होगा या नहीं होगा, या ऐसा होगा कि सिर्फ एज स्वैप हो जाएगा, या ऐसा होगा सिर्फ नेम स्वैप हो जाएगा, या दोनों ही स्वैप हो जाएंगे, या कोई भी स्वैप नहीं होगा। ये आपको फिगर आउट करना है। ठीक है, तो इस टाइम पर आप वीडियो को पॉज कर दीजिए, आंसर सोचिए, क्योंकि जब आप पॉज करके दोबारा चलाएंगे तब आपको आंसर दिखेगा और उसे मैं एक्सप्लेन करूँगा। I am doing it now, मैं इसे चलाता हूँ। तो अपेरेंटली स्वैप नहीं हुआ, पहले भी ए टेन बी ट्वेंटी था और बाद में भी ए टेन बी ट्वेंटी रहा। तो now let us try to figure it out कि हुआ क्या, क्यों स्वैप नहीं हुआ, क्या हुआ होगा। ठीक है, ये है हमारा कोड जिसे हम एक्सप्लेन करने के लिए लेकर जा रहे हैं। तो फटाफट हम करेंगे। जब ये लाइन चली तो ये नीचे मेन फंक्शन चल रहा था, उसमें पी वन फोर के पे पड़े हुए ऑब्जेक्ट को पॉइंट करता है, ये फोर के का ऑब्जेक्ट है। एज टेन कर दिया तो यहाँ टेन, नेम में ए लिख दिया तो ए हो गया। पी टू आपको जब न्यू किया तो फाइव के पर एक नया ऑब्जेक्ट बन गया फाइव के पर, फिर जिसमें एज को टेन ट्वेंटी कर दिया नेक्स्ट पॉइंट से, और फिर नेम से को बी कर दिया। फिर पी वन को सेज हाई बुलवाया तो ऑफकोर्स प्रिंट होगा।
A ten says hi, P two को सेज हाई बुलवाया तो पी टू के कंटेक्स्ट में एज और नेम है, बी ट्वेंटी सेज हाई। फिर आपने स्वैप वन कॉल किया, कोड आ गया स्वैप फंक्शन में उछल कर, ठीक है। यहाँ पर पर्सन वन ने पी वन को कैच किया, पर्सन टू ने पी टू को कैच किया, जिसका मतलब है ये पी वन इसमें और ये पी टू इसमें, दैट इज फोर के और फाइव के यहाँ रिसीव हुए। टेम्प नाम का बनाया, अब ये सिर्फ एक इंस्टेंस है, इक्वल टू पर्सन वन, इसमें फोर के आ गया, person one equal to person two, इसमें फाइव के आ गया, person two equal to temp, इसमें फोर के आ गया। और अभी फंक्शन खत्म हो गया। फंक्शन खत्म हुआ तो हम यहाँ से ड्रॉप होकर मेन फंक्शन में आए, और अगर हम मेन फंक्शन में देखें तो कुछ चेंज नहीं हुआ है। अभी भी पी वन से बुलवाएंगे तो वो ए टेन ही बोलेगा और पी ट्वेंटी, पी टू से बुलवाएंगे तो वो बी ट्वेंटी ही बोलेगा। तो सर्टेनली कुछ स्वैप नहीं हुआ। तो जो स्वैप हुए थे वो रेफरेंसेस स्वैप हुए थे स्वैप वन फंक्शन के अंदर, जो मर गए कब, जब फंक्शन खत्म हो गया, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन की स्टोरी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अ, अगला एक ऐसा ही एग्जाम्पल ट्राई करेंगे and we would just move on then. तो नेक्स्ट वीडियो देखिएगा, पहले मेमोरी को अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा, फिर नेक्स्ट वीडियो के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा। See you in the next video, bye bye.